Hello students, welcome back to my YouTube channel PROF.SHUBHAM TIWARI, जहां पे चल रही है हमारी F Y B com class semester two, F Y B F class semester two and F Y B M S class semester two complete maths की सीरीज। और बात करने वाले हैं interest and Annuity पार्ट जो चल रहा है। लेक्चर नंबर आपको देखने मिलेगा नाइन और टॉपिक हमारा चल रहा है interest में simpleinterest कंप्लीट करके compoundinterest पे चल गए हैं एंड compoundinterest का भी ये थर्ड क्लास होने वाला है। आई होप हर एक बच्चे को फॉर्मूले का कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। तो चलिए सीधा क्वेश्चन पे। चलिए आज का क्वेश्चन नंबर वन, फॉर्मूला क्लियर है ना तो वो प्रैक्टिकल करने का मजा ही फिर कुछ और है। क्वेश्चन देखो जरा, a sum of rupees twelve thousand become seventeen two eighty, इसका मतलब प्रिंसिपल अमाउंट दे दिया है, ए दे दिया, accumulated at twenty percent compound interest, find the number of year. Number of year यहाँ पे मिसिंग है, कोई दिक्कत नहीं है। प्रिंसिपल अमाउंट की अगर मैं आपसे बात करूँ भाई ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ है, कोई दिक्कत नहीं है। ए की अगर बात करता हूँ सेवनटीन टू एटी है। वैसे भी ध्यान रखना हर एक बच्चे को समझ में आ जाना चाहिए कौन सा प्रिंसिपल है कौन सा ए एम है, और नहीं अगर समझ में आता तो भाई एक छोटा सा हिंट दिया जाता है, जो छोटा अमाउंट होगा वो हमेशा प्रिंसिपल होगा और जो बड़ा अमाउंट होता है हमेशा एक्यूमुलेटेड वैल्यू होता है, क्योंकि एक्यूमुलेटेड वैल्यू का मतलब होता है प्रिंसिपल प्लस interest, उसमें प्रिंसिपल के साथ interest ऐड होकर आया रहेगा। नेक्स्ट नंबर ऑफ ईयर की जब बात करते हैं तो number of sorry number of year तो मिसिंग है ना, रेट ऑफ interest हमारा रेट ऑफ interest कितना है ट्वेंटी परसेंट है, बट ये फॉर्मूला बोलता है इसको कन्वर्ट कर लो, बोले तो ट्वेंटी डिवाइड बाई हंड्रेड कर लो तो जीरो पॉइंट टू आना चाहिए, यही आ रहा clear. Number of year missing है, यही तो क्वेश्चन मार्क लगा के रखा है भाई, कोई दिक्कत नहीं, फॉर्मूला अप्लाई करो। फॉर्मूला ये सिखा रहा है A equal to P one plus I power N लगा रहा है, कोई दिक्कत नहीं। ए कितना दिया है सेवनटीन टू एटी है, वैल्यू पुट करते हैं seventeen two eighty equal to principal amount कितना दे के रखा है ट्वेल्व थाउजेंड, वन प्लस आई की बात करेंगे कितना दे के रखा था zero point two power N, divide कर दो इसको, डिवाइड करने के बाद आ रहा है ट्वेल्व थाउजेंड, यहाँ क्या बचा प्लस कर दो one point two power N, divide करते हैं इसको ज़रा कैलसी से, seventeen two eighty, seventeen two eighty divide by twelve thousand, one point four four, और ये है 1.2 का पावर एन। अब ध्यान रखना हमेशा इस टाइप के जितने भी सम्स आने वाले हैं, मतलब नंबर ऑफ ईयर जिसमें मिसिंग दिखेगा, हमेशा कुछ इसी पैटर्न में लास्ट में आंसर आके रुक जाएगा। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ बता दूं ना कि ये जो 1.44 है, अगर बच्चों को बेसिक याद होगा तो ये स्क्वायर है। किसका स्क्वायर है? स्क्वायर रूट जब दबा दोगे तो आंसर आपको मिल जाएगा। स्क्वायर रूट करने पर कितना आ रहा है? 1.2, तो इसी का सिंपल सा स्क्वायर कर दो, क्योंकि 1.2 का स्क्वायर किया तभी तो 1.44 आया। और ये याद रखना इंपॉर्टेंट है कि ये लाइन मैच हो जानी चाहिए। 1.22 इधर है तो 1.22 इधर भी आएगा। अगर आपका लास्ट में आंसर नहीं आ रहा है इस पैटर्न में तो ध्यान रखना इसका मतलब आपका गलत है, क्योंकि एन यहाँ से सीधा मैच हो जाएगा। Therefore n equal to two हो जाएगा। मतलब ये बोल रहा हूँ इन शॉर्ट मैं बात कर रहा हूँ भाई, ये नंबर ये नंबर मैच होंगे तभी तो आप पावर को पावर के इक्वल दिखा सकते हो, और यही आना भी चाहिए इसी पैटर्न में। क्लियर है? चलिए नोट कर लो इसको पहले आप <clears throat> नोट कर लीजिए। चलिए नोट कर लो या फिर स्क्रीनशॉट ले लो आप, ठीक है। ज़्यादा टाइम नहीं है हमारे पास, वीडियो की लेंथ नहीं बढ़ानी है। चलिए ज़रा इस क्वेश्चन पे आते हैं, कितना सिंपल कितना प्यारा क्वेश्चन दिया। कॉन्सेप्ट बेसिक अगर आपने किया है तो भाई सम करने में मज़ा आने वाला है। Usha kept rupees one lakh as a fixed deposit for five year in a bank at eight percent compound interest. सब डिटेल तो दिया है, प्रिंसिपल अमाउंट दिया भाई, नंबर ऑफ ईयर दिया, रेट ऑफ interest दिया है। और सेकंड उसकी फ्रेंड का नाम दिया Nisha kept eighty thousand in a bank for eight years with ten percent per annum compound annually. Who will receive more compound interest and and by how much. भाई कौन रिसीव ज़्यादा कर रहा है और कितना रिसीव कर रहा है। बहुत सिंपल टॉपिक आपके लिए बन रहा है। अगर मैं फॉर्मूले के पहले तो किसके लिए भाई, दो पार्टनर सॉरी दो फ्रेंड हैं तो दोनों का अलग कॉन्सेप्ट चलेगा। फॉर उषा के लिए यहाँ लिख दो, एंड सेकंड कौन है पार्टनर है वो सॉरी उनके फ्रेंड कौन है, निशा, उनका डिटेल आप यहाँ लिखिए। क्लियर है? चलिए डिटेल लिखते हैं पहले। प्रिंसिपल अमाउंट कितना दे के रखा है, one lakh. Number of year कितना दे के रखा था, फाइव ईयर। क्लियर क्वेश्चन में ना। रेट ऑफ interest कितना दे के रखा है, एट परसेंट पर एनम। इसको आप कन्वर्ट कर लो। कन्वर्ट करने का मतलब आपको क्या बताया था, डिवाइड बाई हंड्रेड, तो आएगा जीरो पॉइंट जीरो एट। तीनों वैल्यू मिल गई, zero point zero eight. Number of year भी आपको दिख गया, प्रिंसिपल भी आपको दिख गया, प्रिंसिपल अमाउंट भी दिख रहा है ना हमें। क्लियर है? फॉर्मूला सीधा अप्लाई करना है, आंसर आएगा। अब यहाँ पे भी यही डिटेल्स पहले आप लिख लो। पी कितना देके रखा था सेकंड केस में, एट्टी थाउजेंड इनका, eighty thousand. Number of year कितना देके रखा है, एट ईयर्स। और रेट ऑफ interest कितना देके रखा है, ten percent, ten percent per annum. Convert कर लो इसको भी। कन्वर्ट करने का क्या मतलब आपको बताया गया है, जो भी है परसेंट डिवाइड बाय हंड्रेड कर लो, जीरो पॉइंट वन जीरो आएगा। आ गया। वैल्यू पुट कर देंगे भाई फॉर्मूले में, चलिए फॉर्मूला क्या है, A equal to P bracket में one plus I power N, यही है। पी कितना था क्वेश्चन में, पहले वैल्यू पुट करते हैं। पी देखो जरा कितना है क्वेश्चन में, देखो one lakh one plus I कितना आया था zero point zero eight, number of year कितने हैं फाइव है, तो one lakh one point zero eight power कितना लगा फाइव। तो ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर कराया गया। One point zero eight multiply ले लेना है आपको, मल्टीप्लाई करके इक्वल टू दो हो गया, तीन चार पाँच, कितना आ रहा है वन पॉइंट, यही आना चाहिए हर एक बच्चे का, one point four six nine three, इतना ही लिखना, बट कैलसी पे आप पूरा ले लेना। मल्टीप्लाई वन लाख, कितना आ गया आपका final answer one forty six nine thirty two point eight zero seven six eight rupees. ये ध्यान रखना, ये आपका क्या है, ए आया है, ये आपको क्या मिला है ए। इसको राउंड फिगर भी आप लोग कर सकते हो, थ्री थ्री भी कर सकते हो, क्लियर है। अब सेम यही पैटर्न में आपको इधर भी लिखना है, A equal to P bracket में one plus I power N. तो A equal to principal amount कितना है आपका eighty thousand, one plus I कितना आया था zero point one zero, power N बोले तो कितना है एट है, देखो ज़रा आप eighty thousand one point one या वन पॉइंट वन जीरो आप बोल दो, पावर लगा एट, वन पॉइंट वन। अब इसको भी सेम वैसे ही करना है आपको, मल्टीप्लाई वन, टू टाइम हो गया, ध्यान रखना, two time, three time, four time, five time, six time, seven time, eight time, तो टू पॉइंट वन फोर इतना ही आना चाहिए हर एक बच्चे का। Eighty thousand multiply two point one four three five eight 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 one, इसको कितना भी आप पॉइंट के बाद दो से तीन डिजिट तक जाओ लिख सकते हो, बट कैलसी पे आप पूरा लिख लेना, जितना आया रहेगा उतना लिखना। मल्टीप्लाई एटी थाउजेंड कितना आ रहा है, A equal to one seventy one four eighty seven point one zero four eight. इसको मैं, मैंने आपको पहले बताया कि राउंड फिगर आप लिख सकते हो, ये आपको ध्यान रखना एक ही वैल्यू मिला, क्लियर है। बट आपसे interest पूछा गया था, भाई interest किसको ज़्यादा मिलने वाला है, तो माइनस करके देखा जाएगा, प्रिंसिपल अमाउंट इधर है, ए इधर है। अगर आपसे interest पूछा जाए तो ध्यान रखना, interest जब आपसे पूछा जाता है भाई Compound Interest, तो फॉर्मूला है ए माइनस पी। अब ए आपको पता चल गया है ना, one forty six nine thirty three, मैं इसको राउंड फिगर लिख दे रहा हूँ, क्लियर है। और इसको भी आप देख लो कितना है, सॉरी प्रिंसिपल अमाउंट इसमें कितना था वन लाख, और यहाँ पे भी Compoundinterest आप ऐसे ही निकालोगे, ए माइनस पी, तो ए कितना है आपका one seventy one four eighty seven minus principal amount इधर पे कितना था एटी थाउजेंड, यहाँ पे वन लगता है, यहाँ पे एटी थाउजेंड था, प्रिंसिपल अमाउंट ऊपर दिया ना आपका, प्रिंसिपल अमाउंट माइनस कर दो, तो ये हो गया forty six thousand nine hundred thirty three. और इसकी बात करेंगे ये कितना आ रहा है one seventy one four eight seven minus eighty thousand, कितना आया ninety one thousand four eighty seven, क्योंकि आपसे interest कितना ज़्यादा मिला ये पूछा है क्वेश्चन, तो माइनस करके देख लो भाई किसको ज़्यादा मिला, सेकंड, अ, फ्रेंड का देखेंगे नाम ऊपर क्या है, कितना ज़्यादा लेकिन पूछ रहा है, तो माइनस करो, डिफरेंस देखो कितना है forty six nine thirty three, तो forty four thousand five hundred fifty four. क्या नाम था इनका, नाम देख लो पहले किसको ज़्यादा मिला है, निशा, निशा को ज़्यादा मिला है ना, तो आपको लिखना पड़ेगा भाई निशा गेट मोर, और कितना ध्यान रखना ब्रैकेट में लिख के दिखा भी दो, ninety one thousand four hundred eighty seven minus forty six nine thirty three, कितना आया forty five thousand, oh sorry forty four thousand five hundred fifty four. Clear है? आंसर देखते हैं कितना मैच हो रहा है, पहले आप इसको नोट करो, मतलब दोनों का पहले आप ए निकाल लो, क्वेश्चन में ध्यान रखना, ए निकालने के बाद Compound Interest निकालो, क्योंकि Compound Interest का ही कंपैरिजन आपको बोला गया था, तो ये चीज़ ध्यान रखना, तो Compound Interest को ही कंपेयर करना है आपको। चलिए नोट कर लिया ये आप, अब इतना पार्ट आप नोट करो पहले, आंसर याद रखना double four double five four, double four double five four point three, तो पॉइंट थ्री कहाँ से आया आपको समझ में आ रहा है, राउंड फिगर उन्होंने नहीं किया था। क्लियर है, आप लोग कर सकते हो ना इतना। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन तो बहुत आसान है। Chetan got a fixed deposit receipt of rupees 50,000 for 4 years with the rate of compound interest of 9.5%. Find the total accumulated value. क्या पूछा आपसे, ए पूछ रहा है of the FD when it matures after 4 year. ये एकदम आसान क्वेश्चन है, सब डिटेल आपको दे के ही रखा है। अगर मैं आपसे पी की बात करूँ, पी कितना दे के रखा था 50,000, पी दिया है 50,000, नंबर ऑफ ईयर दे के रखा है अपने को 4 ईयर्स, सब डिटेल्स तो दिया ही है। रेट ऑफ interest भी दिया है 9.5 का परसेंट दे के रखा है पर एनम। तो आई निकालना आसान है, कैसे 9.5 डिवाइड बाई 100 कर दोगे तो 0.095 आ जाएगा। क्लियर है, ये वैल्यू पुट कर देंगे। ए निकालना काफ़ी आसान है क्योंकि ए का फॉर्मूला है one, uh, sorry, A equal to P one plus I power N हो जाएगा। ए ही तो पूछ रहा है आपसे, पी दे के रखा है क्वेश्चन में, पी 50,000, Fifty thousand. One plus I कितना दे के रखा है, zero point zero nine five, zero point zero nine five. Power N, power कितने, कितने ईयर का है, नंबर ऑफ ईयर फोर है, फोर हो गया। ये तो एकदम आसान क्वेश्चन था, आप लोगों को प्रैक्टिस कर लेना चाहिए था ये, बट चलिए प्रैक्टिस करवा दे रहा। वन पॉइंट कितना आ जाएगा, जीरो नाइन फाइव, पावर लगा है फोर, तो कैलसी पे ले लो, one point zero nine four multiply कितने टाइम ध्यान रखना है, फोर टाइम, तो टू थ्री फोर, कितना आ रहा है आपका आंसर, फिफ्टी थाउजेंड। फोर टाइम करने के बाद one point four three seven double six, इतना ही लिखा करो कैलसी इस पे, बट कैलसी पे आपको पूरा जैसा जितना आया रहेगा उतना ही लिखना है। मल्टीप्लाई फिफ्टी थाउजेंड कर दिया तो A equal to seventy one thousand eight hundred, seventy thousand, eight eight three point zero four seven five, ये आपका फाइनल आंसर है। आंसर मैच कर लो ज़रा, seventy one eight eight three, seventy one eight eight three point zero four seven five, देखा कि नहीं आपने, राउ राइट है, राउंड फिगर कर देना, अदरवाइज नहीं तो भी उतना ही आंसर आपको देखने मिलेगा। ये तो बहुत आसान क्वेश्चन था आज का। चलिए आगे और क्वेश्चंस इसी टाइप के देखते हैं ज़रा। Amit keeps a fixed deposit of rupees 25,000 in Yes Bank for 3 years. If the rate of interest 10% compound annually, what is the total amount he will receive at the time of? ये तो एकदम आसान क्वेश्चन, सेम वही पैटर्न जो था अभी आपने प्रैक्टिस किया ना, तो चलिए इसको भी प्रैक्टिस कर ही लेते हैं। अगर मैं आपसे पूछूँ प्रिंसिपल अमाउंट कितना देके रखा है, क्लियर है भाई 25,000, आपको दिख रहा है ना क्वेश्चन। चलिए अब तो दिख ही रहा होगा। पी कितना 25,000। नंबर ऑफ ईयर की अगर मैं बात करूँ कितना क्वेश्चन में दिया है, 3 इयर्स, नंबर ऑफ ईयर हो गए हमारे पास 3। रेट ऑफ interest की बात कर लो कितना परसेंट है, 10% पर एनम। इसको कन्वर्ट कर लो, कन्वर्ट करने का मतलब है डिवाइड बाई 100, तो आपका आंसर आएगा 0.1। क्लियर है। फॉर्मूला हमें पता ही है कि A equal to P bracket में 1 प्लस आई पावर एन, तो A equal to P की वैल्यू की बात करेंगे 25,000, 25,000, 1 प्लस आई की बात करते हैं 0.1 आ रहा है, पावर एन, पावर एन बोले तो कितना आ रहा है 3 years, 3 years. A equal to 25,000, 1.1, power कितना लग गया 3, तो 1.1 आपको ले लेना है कैलसी पे, मल्टीप्लाई 3 टाइम है ध्यान रखना, इक्वल टू दबाते दो टाइम आपका हो गया और 3 टाइम कर दिया आपने, तो आपका जो आंसर आया ये पहले आप लिख दो twenty five thousand multiply one point three three one आ रहा है, इतना आ रहा है, multiply twenty five thousand, multiply twenty five thousand कर दिया आपने तो A equal to thirty three thousand two hundred seventy five, ये आपका फाइनल आंसर है। आंसर मैच भी करो thirty three to seventy five. ये तो आसान है, जो मुझे लग रहा है क्लास वन में मुझे लेना चाहिए था Compound Interest के, क्योंकि इतने इजी क्वेश्चंस तो भाई क्लास वन में ही पॉसिबल था, वहीं करा देना चाहिए था ये। चलिए एक और आज का लास्ट सम, लास्ट सम देखते हैं, अगर सिमिलर रहेगा तो आप लोग को मैं प्रैक्टिस के लिए देने वाला हूँ। नहीं, थोड़ा चेंज कर दिया इन्होंने, चेंज किया, अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन में थोड़ा सा चेंज कर रहे हैं, क्या चेंज कर रहे हैं देखते हैं question. Preeti kept certain amount, बोला कि भाई कुछ पैसे, अब कितने, मतलब प्रिंसिपल यहाँ पे मिसिंग दिख गया, in a fixed deposit in a cooperative bank which offer ten percent rate of interest, इसका मतलब जो रेट है वो टेन परसेंट पर एनम है। रेट को कन्वर्ट कर लिया जाता है Compound Interest में, Compound Interest में ध्यान रखना, आई में कन्वर्ट करने का मतलब है डिवाइड बाई हंड्रेड कर दिया तो जीरो पॉइंट वन मिल गया। ये तो कन्वर्ट करना हर एक बच्चे को आ गया होगा अब तक। आगे का डिटेल है compound interest annually at the time of maturity after four years, it means number of year हमारे पास है वही फोर ईयर्स, कोई दिक्कत नहीं है। She received rupees seventy three two zero five, इसका मतलब ये ए की वैल्यू दिया है, कितना दिया है, ए दिया है seventy three two zero five. Question पूछ रहा है फाइंड द प्रिंसिपल अमाउंट, मैंने बोला ना सर्टेन अमाउंट बोल दिया तभी समझ जाओ प्रिंसिपल मिसिंग दिख रहा है वहां पे। फॉर्मूला जैसा अप्लाई किया था वैसे ही करो, A equal to P one plus I power N, formula तो वही है, बस आपको काम क्या करना है भाई, जो डिटेल्स है वो वहां पे पुट करो। ए की अगर बात करेंगे seventy three two zero five, seventy three two zero five P one plus I की वैल्यू की अगर मैं बात करता हूँ जीरो पॉइंट वन, तो जीरो पॉइंट वन पावर, पावर कितना लगा है, पावर है फोर, नंबर ऑफ ईयर कितने हैं आपके पास फोर है तो फोर लिख दो। ये आपका seventy three two zero five equal to P, bracket में वन पॉइंट वन लग गया power four, seventy three two zero five equal to P, one point one power four कर लो, वन पॉइंट वन मल्टीप्लाई करना है, इक्वल टू टू हो गया three four, one point four six four one, one point four six four one, ये है मल्टीप्लाई, इधर आएगा तो divide, seventy three two zero five divide by one point four six four one equal to P, तो डिवाइड कर देते हैं seventy three two zero five divide by one point four six four one, तो आंसर सीधा आ जा रहा है फिफ्टी थाउजेंड।
फॉर्मूले का कॉन्सेप्ट अगर क्लियर है, स्टेप क्लियर है, आपको चाहे पी मिसिंग दे दे कोई दिक्कत नहीं है, नंबर ऑफ ईयर मिसिंग दे दे कोई दिक्कत नहीं है, ए पूछ रहे हैं तो और ईजी हो गया भाई, और आई रेट ऑफ interest अगर दे दिए तो भी कोई दिक्कत नहीं। मतलब जितने भी चीज़ें हैं आप सिस्टम से करते जाओगे, लाइन टू लाइन करते जाओगे, आंसर मिल जाएगा। नोट कर लो, ये था आज का लास्ट एग्जाम्पल। चार से पाँच ही एग्जाम्पल रखे जाते हैं एक प्रैक्टिकल मतलब कोई, अ, लेक्चर्स की मैं बात करूं, क्योंकि आप लोगों को बोरिंग सा भी ना लगे और एक दिन में एक टाइप के सम हम लोग क्लियर कर लिए जाए। क्लियर है, आई थिंक क्लियर कॉन्सेप्ट होगा Compound Interest का। फिर भी किसी बच्चे को आज की क्लास को लेके कोई भी डाउट, कोई भी कंफ्यूजन अगर क्रिएट होता है तो ज़रूर नीचे कमेंट में ऐड करें, या फिर कॉन्सेप्ट क्लियर है, वीडियो आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगती है तो वीडियो को लाइक करना है और ज़रा पॉजिटिव कमेंट कर दिया करो। और एक छोटी सी डिमांड है, जितना ज़्यादा पॉसिबल हो सके चैनल का लिंक हमारे कॉमर्स सेक्शन वाले बच्चों को, means B com, BAF, B B I, B M S वाले बच्चों को शेयर करते रहो, ताकि उनको भी इस चैनल से बहुत सारा बेनिफिट्स मिल जाए। तो चलिए मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।